इस वीडियो में बात करेंगे CS Executive में कैसे Registration करना न्यू सिलेबस में, और हाँ Registration करने के बाद फ्री में बुक कैसे ऑर्डर करना, डिटेल में बात करेंगे स्टूडेंट्स। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है। यूट्यूब पे ऐसा वीडियो एक भी नहीं मिलेगा जिसमें आपका सारा डाउट क्लियर हो जाए। कोई ना कोई आपके मन में डाउट रहेगा ही रहेगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, एकमात्र यूट्यूब पे चैनल है जो सीएस कोर्स के रिलेटेड सबसे पहले अपडेट करता है। इस वीडियो को देख करके तो आप Registration कर लो, फिर आगे चल के आपको Exam Form फिल करना, कैसे फिल करना, सारा वीडियो लाइव डेमो आएगा। फिर सीएस कोर्स के रिलेटेड सारा अपडेट इसी चैनल पे आएगा, आपको पूरा अपडेटेड रहेगा। तो स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब।
देखो बच्चों ध्यान से बातें को सुन लेना। सबसे पहले क्यू एन ए जान लेते हैं कि दिसंबर 24 में CS Executive का Registration करने का क्या होगा आखिरी डेट, फ्री में बुक कैसे मिलेगा, जून 25 का क्या होगा आखिरी डेट, फ्री में बुक कैसे मिलेगा। सारा डाउट इस वीडियो को देखने के बाद क्लियर हो जाएगा और साथ में कैसे Registration करना ये भी डिटेल में जान लेंगे। वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि सीएस रिलेटेड कोई भी डाउट ना आए। चाहे आप दिसंबर 24 में एग्जाम देना चाहते हो या जून 24 में, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे तो रिलैक्स होकर के पढ़ाई कर पाओगे। इस वीडियो में पूरा डिटेल में बात करेंगे। अगर आप लोग CS Executive का एग्जाम दिसंबर 24 में देना चाहते हो या जून 25 में, इस वीडियो को देखने के बाद आपको दूसरा कोई वीडियो देखने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा। CS Executive में दो तरीके से Registration कर सकते हो। पहला तरीका है C S W T पास कर लो, उसके बाद Registration कर लोगे, या दूसरा तरीका है कि सीधा सी एस डब्ल्यू टी का एग्जाम ना दो, सीधा डायरेक्ट एंट्री से CS Executive में Registration करवा सकते हो। ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन 50% मार्क्स से क्लियर है, then आप डायरेक्ट एंट्री से Registration करवा सकते हो। या नहीं तो CA final both group pass out है या CMA final both group pass out है, then आप डायरेक्ट एंट्री से CS Executive में Registration करवा सकते हो। मैं ऐसा एक्सपेक्ट करता हूं कि आप लोग सी एस डब्ल्यू टी का एग्जाम पास आउट हो तो आपको दिसंबर 24 में देना या नहीं तो जून 25 में देना। ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। अगर आप लोग CS Executive का एग्जाम दिसंबर 24 में देना चाहते हो, वो भी बोथ मॉड्यूल, then आपको Registration करना होगा। Registration करने का क्या है आखिरी डेट? अगर आपको दिसंबर 24 में CS Executive का बोथ मॉड्यूल का एग्जाम देना है तो ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। 31 मई 2024 आखिरी डेट है। अगर आपको CS Executive का एग्जाम दिसंबर 24 में देना, then Registration करने का आखिरी डेट 31 मई 2024 है। Then अगर Registration करने के बाद आप चाहो तो Exam Form फिल करते समय अपना डिसीजन को चेंज भी कर सकते हो। आप चाहो तो पहले ग्रुप 2 दे सकते हो, बाद में ग्रुप 1, या बोथ में भी अपीयर कर सकते हो अगर आप लोग 31 मई 2024 तक Registration कर लोगे तो। लेकिन 31 मई 2024 तक Registration नहीं करोगे then आप बोथ मॉड्यूल में अपीयर नहीं कर सकते हो दिसंबर 24 में।
लेकिन 31 मई तक आप Registration कर लेते हो, then आप चाहो तो बोथ मॉड्यूल दिसंबर 24 में देना, तो दिसंबर 24 का जब Exam Form फिल करना पड़ेगा, यहाँ पे CSWT नहीं है, ये CS Executive है, तो आपको Exam Form फिल करना पड़ेगा। लेकिन 31 मई तक Registration करने के बाद हमें नहीं देना दिसंबर 24 में, तो कोई बात नहीं है, जून 25 में दोबारा से Registration नहीं करना होता। जब जून 25 का Exam Form आएगा तो उसको फिल करके अपीयर कर लीजिएगा, आपके पास बहुत सारा ऑप्शन रहेगा। लेकिन 31 मई के बाद Registration करोगे और 31 जुलाई तक, then आप दिसंबर 24 में एक कोई मॉड्यूल, चाहे मॉड्यूल 2 में अपीयर करो या 1 में अपीयर करो, कोई एक में अपीयर कर सकते हो। दिसंबर 24 Registration बोथ का हो जाएगा, लेकिन आप Exam Form फिल करते समय कोई एक ही मॉड्यूल का फिल कर सकते हो। लेकिन 31 जुलाई तक जो बच्चे Registration कर देंगे, एक मॉड्यूल तो दिसंबर 24 में अपीयर कर सकते, लेकिन बोथ मॉड्यूल जून 25 में अपीयर कर सकते। लेकिन जिन बच्चों को जून 25 में बोथ मॉड्यूल का एग्जाम देना, then 30 नवंबर 2024 आखिरी डेट है, 30 नवंबर तक Registration कर लोगे, बोथ मॉड्यूल जून 25 में दे सकते हो। I hope कि आपको दिसंबर 24 और जून 25 रिलेटेड डाउट क्लियर हो रहा होगा। अब डिटेल में जान लेते हैं CS Executive कोर्स में Registration कैसे करना। अब आप लोग ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। और हाँ, Registration करने जाइएगा तो पहले वीडियो देख लीजिए, क्या क्या चीज लगता है वो सब चीज रेडी करके रखना है, ऐसा नहीं कि बीच में स्टॉप कर देना है। पहले सब कुछ पूरा वीडियो को देख लेना है, उसके बाद जो जो चीज लगता है उसको रेडी रखना है, इसके बाद ही Registration करने जाना है, साथ साथ नहीं करना है। मिस्टेक कर दोगे आगे आपको ICSI से ही संपर्क करना पड़ेगा। Registration करने के लिए आपको ICSI के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। देखो बच्चों, मैं बार बार बोल रहा हूं, पहले वीडियो देख लीजिए, एक बार ओवरव्यू ले लीजिए कैसे CS Executive में Registration करना होता है। पहले वीडियो नहीं देखोगे, साथ साथ करने जाओगे, कोई ऐसा चीज होगा आपके पास नहीं होगा, फिर स्टॉप करना होगा, फिर दोबारा से करना होगा, हो सकता है कुछ गलती हो जाए। बेटर है कि पहले वीडियो देख लीजिए।
करना इसके बारे में आप लोग Registration करने के लिए लैपटॉप या डेस्कटॉप का ही यूज करें। गूगल पे लिखोगे ICSI और ICSI का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे। ऊपर में शो करेगा ऑनलाइन सर्विस, वहां पे ले जाना है अपने सर्कल को। यहाँ पे शो करेगा registered for C S E E T pass students, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे क्लिक करोगे, अब ध्यान से बातें को सुन लेना। Registration करते समय आपके पास क्या क्या होना चाहिए, आपका फोटो होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए, ट्वेल्थ का मार्कशीट होना चाहिए साथ में, या हो नहीं हो सके तो आपके पास C S E E T pass result होना चाहिए, कैटेगरी सर्टिफिकेट भी होना चाहिए अगर आप अदर देन जनरल हो तो, आइडेंटिटी प्रूफ भी होना चाहिए जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence, इन सब में से कोई एक होगा तो चल जाएगा। पहले आप सारे स्टूडेंट्स वीडियो देख लो कैसे क्या Registration होता है, कितना Registration के लिए हमको पेमेंट करना होता है, सब कुछ इसमें पता चल जाएगा। ये सारा फाइल कौन से फॉर्मेट में होना चाहिए आपके स्क्रीन पे शो करा। इस फॉर्मेट के अलावा अगर आप अपलोड करोगे तो अपलोड नहीं होगा। साथ में फोटो और सिग्नेचर का कितना साइज चाहिए एमबी में वो भी लिखा हुआ है। इस एमबी से ज्यादा और इस एमबी से कम भी होगा तो नहीं होगा अपलोड। अगर कोई भी फाइल अपलोड नहीं हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में ये ना पूछे अपलोड नहीं हो रहा है, इस साइज या इस एमबी में नई फॉर्मेट में होगा इसीलिए अपलोड नहीं हो रहा।
तो कमेंट करने से बेटर है कि उसको आपको सही करना है। ये सारे ऑप्शन पे आपको टिक करना है कि आपके पास ये अवेलेबल है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे तो सी एस डब्ल्यू टी का यूनिक आईडी पूछेगा और साथ में सी एस डब्ल्यू टी का रोल नंबर पूछेगा। कैप्चा फिल करके सबमिट कर देना। ध्यान से बातें को सुन लेना। रजिस्ट्रेशन करने के दौरान अगर बीच में रुकते हो, पहली बात पूरा कोशिश करना एक बार में पेमेंट कर देना है, सब कुछ अपने पास अवेलेबल रखना है। इनकेस अगर रुकते हो तो आपके मेल पे एक यूनिक आईडी गया होगा, सी एस डब्ल्यू टी का यूनिक आईडी नहीं, एक न्यू यूनिक आईडी बनेगा जो कि आपके मेल पे आएगा। तो साइड में इनकम्प्लीट रजिस्ट्रेशन शो कर रहा है, वहां पे क्लिक करके आप आगे का प्रोसेस को बाद में कंटिन्यू कर सकते हो अगर बीच में रोकते हो तो। तो कोशिश ये करना है कि एक बार जब बैठो रजिस्ट्रेशन करने तो पूरा कंप्लीट करके ही उठना। बीच में कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो इनकम्प्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके आगे का प्रोसेस कंटिन्यू कर सकते हो। सारा डिटेल फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट करोगे तो आपके सामने न्यू डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो एग्जीक्यूटिव का ऑप्शन होगा, तो एग्जीक्यूटिव को सिलेक्ट कर दीजिएगा। इसके बाद क्वालिफिकेशन में C S double T pass यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। आधार नंबर लिखना मैंडेटरी नहीं है, आप पे डिपेंड करता है, आप लिखना चाहो तो लिख दीजिए, अदरवाइज स्किप कर सकते हो। आप लोग अपना टाइटल को सिलेक्ट करोगे बॉयज एंड गर्ल्स के हिसाब से। आपका नाम यहाँ पे ऑलरेडी फील्ड होगा। इसके बाद आप स्टूडेंट्स को जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल हो फीमेल हो ट्रांसजेंडर हो, अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट करना है कि आप एस सी एस टी हो, ओ बी सी हो, जनरल हो, इसके हिसाब से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। और भी ऑप्शन है, सब कुछ अच्छे से पढ़ना है, सेलेक्ट करना है अपने हिसाब से। तो ये स्टूडेंट्स जनरल कैटेगरी से बिलोंग करती हो तो मैं जनरल सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अच्छे से सेलेक्ट करना है, जल्दबाजी नहीं करना है। इसके नीचे में नेशनलिटी में इंडियन लिखा होगा। अपना फ़ोन नंबर है आपके पास तो फ़ोन नंबर दीजिए, अदरवाइज स्किप कर दीजिएगा। मोबाइल नंबर देना मैंडेटरी है। आप लोग अपना अपना मोबाइल नंबर लिखिए। इसके बाद री इंटर मोबाइल नंबर, इसके बाद आपको अपना मेल आईडी लिखना है। इसके बाद री इंटर मेल आईडी, ये सब लिखने के बाद आप लोगों को ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है, वन डे ओरिएंटेशन प्रोग्राम। इसके लिए कोई भी रीजनल ब्रांच को सिलेक्ट कर लेना है, कहाँ पे आप लोग करना चाहते हो। जो भी ब्रांच, जो भी एरिया आपके आसपास है वहां को आप लोग यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। कोशिश करना है आप लोग जहाँ पे रहते हो उसी एरिया को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। वैसे आप बाद में चाहो तो किसी और जगह से भी one day orientation program complete कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक सेलेक्ट करना ही पड़ेगा। स्क्रॉल डाउन थोड़ा सा नीचे करोगे तो यहाँ पे आपका एड्रेस मांगेगा, एड्रेस सही से फिल करना, यहीं पे आपका बुक को डिलीवर किया जाएगा। जिन भी स्टूडेंट्स का क्रॉसपॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम होगा तो टिक करके आगे का प्रोसेस कंटिन्यू करेंगे। दोनों एड्रेस सेम है तो टिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपके सामने एक यूनिक नंबर आईडी आया है और ये आपके पास मेल पे आया होगा। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इनकेस मेल पे नहीं आता तो ये आपके पास प्रूफ रहेगा। यहाँ तक करने के बाद भी आप चाहो तो छोड़ सकते हो, बाद में जाकर के रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, क्योंकि आपके पास यूनिक आईडी जनरेट हो चुका है। यही यूनिक आईडी को अपने पास रखना, इनकम्प्लीट रजिस्ट्रेशन वाले जहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में बोला था वहां पे लिखना पड़ेगा, तभी जाकर के आगे का प्रोसेस कंटिन्यू कर पाओगे। बट मेरे हिसाब से एक बार में ही रजिस्ट्रेशन पूरा करो। नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपको पापा और मम्मी का नाम पूछा जाएगा, तो आप लोग अपना पापा और मम्मी का नाम सही सही फिल कीजिएगा, जल्दबाजी में गलत फिल नहीं करना है। पापा और मम्मी के नाम लिखने के बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना, सही सही टाइप करना है, स्पेलिंग मिस्टेक मत कर देना। यहाँ पे एक क्वालिफिकेशन डिटेल को ऐड करना पड़ेगा, तो आप जो भी पास हो, चाहे तो टेंथ का मार्कशीट भी अपडेट कर सकते हो, ट्वेल्थ का मार्कशीट भी अपडेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे स्टूडेंट्स का टेंथ का मार्कशीट अपडेट कर दे रहा हूँ, बाकी आप लोग चाहो तो ट्वेल्थ का मार्कशीट भी अपडेट कर दीजिएगा। देखो यहाँ पे कोई मेन सब्जेक्ट नहीं होता, तो मेन सब्जेक्ट में क्या करोगे, अपने हिसाब से जो भी टेंथ में सब्जेक्ट था उस सब्जेक्ट का नाम लिख दीजिएगा, या नहीं तो एन ए लिख दीजिएगा, एन स्लैश ए। पहले वाले बॉक्स में अपना स्कूल या कॉलेज का नाम लिखना है, इसके बाद यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नाम लिखना है, इसके बाद मेन सब्जेक्ट मैंने बता दिया कौन से ईयर में आप एग्जाम पास किए वो लिख दीजिए, सेलेक्ट कर दीजिए। ये सब करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करते हो, एक काम करना कि ऐड मोर पे क्लिक करके ट्वेल्थ का भी डिटेल यहाँ पे फिल कर ही देना। ये दोनों डिटेल लिखने के बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दोगे। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो तो यहाँ से पूछा जाए कैसे आपको सीएस कोर्स के बारे में पता चला, तो अपने हिसाब से कोई एक सेलेक्ट कर लीजिए, कोई कंपलसरी नहीं है कि क्या सेलेक्ट करें, इससे कुछ नहीं होगा। इसके बाद आपसे पूछा जाए क्या आप ऑप्ट करना चाहते हो क्लासरूम कोचिंग सेंटर, यस अगर करना चाहते हो आईसीएसआई का तो यस, अदरवाइज नो पे क्लिक कर दीजिएगा। फिर से स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आ जाना। यहाँ पे अगर आप आईसीएसआई का सीएस का स्टूडेंट्स जर्नल लेना चाहते हो तो यहाँ पे टिक रहने दीजिएगा, पाँच सौ रुपया लगेगा, या आप चाहो तो अनटिक कर सकते हो। तो अभी शो कर रहा है दस हज़ार छः सौ रुपया। जैसे ही मैं अनटिक करूंगा तो दस हज़ार एक सौ रुपया पेमेंट करना पड़ेगा। ये रजिस्ट्रेशन होगा बोथ ग्रुप का। यहाँ पे सिंगल सिंगल ग्रुप का रजिस्ट्रेशन नहीं होता, एक बार में दोनों ग्रुप का आईसीएसआई पेमेंट करवा लेते हैं। बट आप रजिस्ट्रेशन डेट इंपॉर्टेंट होता है, कौन से डेट तक रजिस्ट्रेशन करते हो उस हिसाब से आप Exam Form फिल कर पाओगे। और स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। जैसे ही नेक्स्ट पे आप लोग क्लिक करते हो इस पेज पे अपना फोटो, सिग्नेचर, सारा क्वालिफिकेशन डिटेल अपडेट करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे फोटो, सिग्नेचर और सारा डिटेल यहाँ पे ऐड कर दिया। आप लोग भी देख सकते हो क्या क्या चीज़ ऐड करना, आप अपने हिसाब से ऐड कर दीजिएगा। जो जो क्वालिफिकेशन डिटेल आपको ऐड करना उस हिसाब से यहाँ पे ऐड करते जाइएगा। जितना भी डिटेल आप लोग ऐड करोगे नीचे में जो डैशबोर्ड है इसी डैशबोर्ड में शो करेगा। सारा डिटेल को ऐड करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो इसके बाद अपना इन्फॉर्मेशन अच्छे से चेक कर लेना, कोई टाइपिंग मिस्टेक तो नहीं कर दी हो, स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं कर, सब कुछ अच्छे से चेक करना है। यहाँ से भी आप लोग बैक जा करके इसको सुधार सकते हो, लेकिन इसके बाद नहीं चेंज कर पाओगे। तो ये सारा इन्फॉर्मेशन को आपको एक बार अच्छे से चेक कर लेना है। और अगर कोई मिस्टेक लगता है तो बैक का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके बैक चले जाना है। अदरवाइज कंफर्म पे क्लिक करके आपको कंफर्म एप्लीकेशन कर देना है। जैसे ही कंफर्म एप्लीकेशन करोगे यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन पूछा जाएगा। आप हमेशा बिल डेस्क से ही पेमेंट करना, चलान मत सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है। इसके बाद आपके सामने पेमेंट डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। बहुत सारे पेमेंट का ऑप्शन है, QR code, UPI, debit card, credit card, किसी के भी थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं फ्री में बुक ऑर्डर कैसे करोगे। इसके लिए कोई भी फ्री में बुक ऑर्डर नहीं करना होता। ऑलरेडी जैसे ही आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया और रजिस्ट्रेशन फी के अंदर में इंक्लूडेड होता है बुक का फी।
ऐसे नहीं अधूरा Registration, जैसे ही आप लोग पेमेंट कर दोगे, जैसे ही पेमेंट करोगे आपका कंफर्मेशन हो जाएगा Registration. Registration कंफर्मेशन का मेल आने में 5 से 7 वर्किंग डेज लग सकता है और आपको 30 से 50 वर्किंग डेज लग जाएगा बुक आने के लिए। Registration करने के बाद रिलैक्स होकर के पढ़ाई करो, 30 से 50 दिन के अंदर में बुक आपके घर पे आ जाएगा। अभी तो आप लोग Registration कर लो। Exam Form फिल करने से पहले ODOP pre exam test complete करना होता है, सबके बारे में इस चैनल पे वीडियो आता रहेगा। अगर आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करते हो बिना टेंशन के रिलैक्स होकर के पढ़ाई कर पाओगे, तो प्लीज स्टूडेंट्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और कोई भी एडिशनल डाउट हो, मुझसे बात करना है तो आप सीधा इंस्टाग्राम पे सर्च करो Chartered studies और मुझे मैसेज कीजिए और मुझसे बात कर पाएंगे आप लोग।